देश में साइबर ठगी के मामलों से कोई भी राज्य अछूता नहीं है। उत्तराखंड में भी हर दिन साइबर ठगी के कई नए नए मामले देखने को मिल रहे हैं। अब नैनीताल में साइबर ठगी का एक नया मामला सामने आया है, जहां बीते दिन ठगों ने मल्लीताल निवासी एक व्यक्ति को उसकी बेटी का अपहरण हो जाने की बात कहकर 10 लाख रुपए की मांग की। बता दें कि ठगों ने फोन पर उनके परिवार वालों के नाम लेकर उनको डराया, जिसके बाद डरे सहमे पिता ने पाँच हजार की रकम बताए गए खाते में डाल दी। लेकिन जब बेटी से फोन पर बात हुई तो उसने कोचिंग में होने की बात कही, जिसके बाद उन्हें ठगी का एहसास हुआ। इस घटना के बाद पूरे शहर में साइबर ठगी के इस मामले की चर्चा होने लगी। मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन ठगों ने मल्लीताल निवासी तेज सिंह को फोन कर उसकी बेटी का अपहरण हो जाने की बात कहकर 10 लाख रुपए की मांग कर डाली। इतना सुनते ही तेज सिंह की सांसें अटक गई। बेटी की जान की खातिर और अपनी आर्थिक स्थिति का हवाला देकर उन्होंने ठगों से कहा कि उनके पास इतनी रकम नहीं है। उन्होंने बेटी को छोड़ने की गुहार लगाई। इधर ठगों ने कहा कि अभी जितना पैसा है फिलहाल उतना पैसा बताए गए अकाउंट में डाल दो, जिसके बाद उन्होंने पाँच हजार रुपए उनके खाते में डाल दिए। उधर तेज सिंह ने जब बेटी को फोन किया तो वो सकुशल थी और उसने बताया कि वो कोचिंग में है। इस पर तेज सिंह को ठगे जाने का अंदेशा हुआ और वो फौरन पुलिस स्टेशन पहुंच गया और अधिकारियों को पूरे मामले से अवगत कराया। मल्लीताल कोतवाली पहुंचे तेज सिंह ने बताया कि ठगों ने शातिराना अंदाज से बेटी और सभी परिवारजनों के नाम लिए, जिस पर वो घबरा गए और उनके अकाउंट में पैसे डाल दिए। वहीं एसएसआई पीएस मेहरा ने इस मामले में कहा कि तेज सिंह की शिकायत पर कंप्लेन साइबर सेल को भेज दी गई है और जल्द ही मामला सुलझा लिया जाएगा और ठगों को पकड़ भी लिया जाएगा।